पाली सीखो पांच नहीं जा रहा चुकि मैं आपको grammar समझा रहा हूँ मैं आपको व्याकरन समझा रहा हूँ जो व्या होते हैं यानि कि बदलते रहते हैं व्या होते रहते हैं वो सारे कारक समझा रहा हूँ यानि वो सारे कारन समझा रहा हूँ जो खच होते रहते हैं, बदलते रहते हैं, वे होते रहते हैं, इसको व्या कराना बोलते हैं अगर पुराने समय में ऐसा बोला जाए सुधीर ने, मेरे नाम के आखिर में ना आ है ना उ है, ना ए है ना उ है, तो क्या है? बचा ए बचा, यानि रे में ए है अगर कोई शब्द आखिर में सिंगल सब्द हो और उसके बाद में कुछ भी ना हो तो इसका मतलब ए उसके अंदर होता है रे यानि रे और ए रे आदा रे नहीं है पूरा रे है रे तो ऐसा सब्द जिसका अंत यानि की अंत जो है वो ए है तो एकारांत का मतलब है कि ऐसे अंत होता है, शब्द का, और मैं जो नाम है ये पुलिंग है, मस्कुलर है, यानि कि ये जो जेंडर है, ये एम है, मस्कुलिंग जेंडर है, ये पुलिंग है, पुर्सवाचक है, तो यहां मेरे नाम की खास बात हो गई, एक तो मेरे नाम के आ पाली के अंदर पहले कैसे करते थे अगर को ये कहना पड़े के सुधीर ने मैं सुधीर हूं सुधीर ने या बुद्ध ने क्योंकि बुद्ध के नाम के बाद भी ए आराय धे इंधे और ए धे तो बुद्ध ने या सुधीर ने या किसी का नाम मनोज है तो मनोज ने या किसी का नाम सुसील है तो सुसील ने इस पूरे दो वाक्य को यानि सुधीर ने को एक सब्दों में पहले पाली में बोला जाता था क्या बोला जाता था सुधी रो सुधी रो यानि सुधीर में ओ लगा दिया सुधीर में अगर O लगा देंगे तो यह हो जाएगा सुधीर ने यानि कि बहुत सिंपल है पहले हम बोलते थे सुधीरो और अब बोलते हैं सुधीर ने आपने बहुत बार सुनोगा बुद्धो योखलीतो दोसो पढ़ेंगे आप बार बार कहीं बुद्धा आएगा कहीं बुद्धो आएगा अभी मैं बुद्धा की बात नहीं कर रहा बुद्धो की बात कर रहा हूँ तो बुद्धो का मतलब है बुद्धने जब भी कहीं ये सेंटेस आजाए बुद्धो इसका मतलब बुद्धने बुद्ध ने क्या किरिया की वो बात की बात है अभी आप इतना समझें कि बुद्ध ने या सुधीर ने या मनोज ने को बोलेंगे मनोजो या अगर सुसी ले तो सुसी लो अब आप अपने sentence में जहां ने हैं ने खतम होके ये पूरा एक sentence बनता है ऐसे ही अगर ये कहना पड़े सुधीर को यानि के सुधीर को अभी हमने वो सरल कर दिया है पाली को मगर पहले सुधीर को को एक सर्दम बोला जाता था इसको बोलेंगे सुधीरंग अंग जहां लगता है ये पाली का signature है पाली की पहचान है तो सुधिर प्लте अंग, और अंग को लगाने के लिए जो निगेत है जो मैंने आपको बताया है एक बिंदी उपर लगती है आखिर में, यानि सुधिर के आखिर में जो रह है उसके उपर इक बिंदी लगेगी आखिर वाली बिंदी अंग पड़ी जाती है और बीच में जो बोलें कि बुद्ध को नमन करता है बुद्धंक नमामी करता हूँ यानि बुद्ध को नमन करता हूँ तो बुद्धंग आ गया तो इसका मतलब बुद्ध को या जैसे आपका नाम है आपका नाम है जैसे सुसील तो सुसीलंग तो सुसील को हो गया या आपका नाम है मनोज तो मनोज नंग हो गया यानि बाद में अगर ए आ रहा है तो उसमें अंग लगा देना है जैसा कि मैं यहां स्लाइड में आपको बता रहा हूँ तो ये दो सब्दों को पहले पाली में एक सब्दों बड़े आसानी से बोला जाता था अब जैसे सुधीर द्वारा यानि सुधीर के द्वारा या सुधीर नहीं ये किया या बुद्ध नहीं ये किया या मनोज नहीं ये किया या सुसील नहीं ये किया या राकेश नहीं ये किया तो द्वारा को जो बोला जाता है इसको बहुती सिंपिल तरीका है, इसमें बोलते हैं सुधीरेन, राष्ट में एन लगा देते हैं, सुधीरेन, जैसा आप इसमें देख रहे हैं स्लाइड में, सुधीरेन, सुधीरेन का मतलब है सुधीर के द्वारा या सुधीर द्वारा, बुद्धेन, यानि बुद्ध के द्वारा या राकेश राकेशेन राकेशेन शे नहीं होता पाली में शे नहीं बोला जाता राकेशेन राकेशेन हो गया या मनोजेन मनोज के द्वारा या मनोजने या ककचेन जैसे आरी को बोलते हैं ककचेन तो ककचेन का मतलब हो गया आरी के द्वारा तो ऐसे simple simple से दो सब्दों को एक सब्द में पाली में बोला जाता है इसलिए जब कोई लिखा होता है कहीं पे बुद्धा का इसका मलब बुद्धने, बुद्धंग बुद्ध को, बुद्धेन यानि बुद्ध के द्वारा अगर हम बोलें सुधीर के लिए सुधीर के लिए अब सुधीर के लिए तो आज की रेट में हम हिंदी में इसको सरल करके लेके आ चुके हैं सुधीर के लिए बोलतेंगे मगर उस समय पाली में ऐसा नहीं बुदा जाता था के लिए अगर कहीं आ गया तो उसके लिए बहुत सिंपल सथा शद इस लगा देते थे या आय लगा देते थे जैसे आपने देखोगा नमो बुद्धाय यानि बुद्धाय बुद्ध के लिए या बुद्धस से नमो बुद्धस से या नमो बुद्धाय यानि कि बुद्ध के लिए नमन या बुद्ध के लिए नमन दोनों ही बाते ठेक हैं या तो हम बुद्धाय बोले यानि बुद्ध में आये लगाते या बुद्ध से बोले बुद्ध में इस से लगाते जैसा मैंने स्लाइड में आपको यहां दिखाया है यानि के लिए जैसे कोई कहे सुधिर असे यानि सुधिर के लिए या सुधिर आय सुधिर के लिए दोनों एकी बात है या मनोज असे या मनोज आय या राकेस असे या राकेस आय तो ऐसे सिंपल सा अगर आय लगा देंगे या इस लगा देंगे बाद में इस उन सब्दों में लगाते हैं जहां के लिए इस्तमाल होता है तो बुद्ध से का मतलब बुद्ध के लिए और बुद्धाय का मतलब बुद्ध के लिए दोनों सेम है और अगर लेना हो सुधीर से कुछ यानि सुधीर से लेना हो या बुद्ध से लेना हो तो कैसे बोलेंगे पाली के अंदर तो इसका बहुत ही सिंपल सा जो आंसर है क्योंकि से में जो आता है वो आता है बुद्धा या सुधीरा या मनोजा या राकेसा यानि कि अगर हम आ लगाते हैं बाद में तो बहुत सिंपल सा है इसका मतलब से और अगर हम आ लगाना चाहें तो आदा मेर हैं यानि बुद्ध मा, सुधीर मा, राकेश मा या मनोज मा यानि मा लगा दिया तो भी इसका मतलब है के राकेश से या सुधीर से या बुद्ध से या मनोज से और अगर हम इसमें और भी एक सब्द इसमें है इसमें तीन सब्द है, आ लगादें, या महा लगादें, या इसमा लगादें, या बुद्धस्मा, सुधिरस्मा, मनुजस्मा, राकेस्मा, राकेस्मा, या या आदा से और में का आ का डंड़ लगादें, इसमा लगादें, या बुद्धस्मा, सुधिरस्मा, राकेस्मा, य तो महा लगाता है या इसमा लगाता है या आका डंडा लगाता है इसका तीनों का मतलब सेम होता है सुधीर से, बुद्ध से, मनोज से या राके से सिंपल सी एक बात हो जाएगी आज की जिट में तो हम से बोल देते हैं कि हम मनोज से लेके आए या सुधीर से लेके आए उस समय इसको मनोज मा या मनोज इसमा या मनोज मा यानि बुद्ध मा या बुद्ध मा या बुद्ध समा ऐसे करके बोलते थे अब अगर कोई एक है कि सुधीर का या सुधीर की कोई चीज है या जैसे मेरा पुत्र है या पुत्री है या कोई किताब है या कोई चीज है सुधीर की है या सुधीर का है यानि कि कुछ भी हो सकता है तो का और की के लिए बहुत सिंपल सा है जो पहले के के लिए था यानि इस से लगा देते हैं यानि बुद्धस से इसका मतलब बुद्ध का या बुद्ध की सुधीरस से यानि सुधीर का या सुधीर की मनोजस से यानि मनोज का या मनोज की ये राकेसस से यानि राकेस का या राकेस की तो इसका मतलब ये उनकी हो जाती है यानि पूरा कार की ने जोड़के सिर्फ इस से लगाना है उसके अंदर और ये सिंपल सा जोड़ जाता है अब आता है में और पर यानि सुधीर में या सुधीर पर यानि सुधीर में ये खराबी है या सुधीर पर ये जमता है और या नहीं जमता है, दोनों बात एक हैं इसको अधिकरन करके बोलते हैं यानि अधिकार की तरह से-itरह से इसमें सभसे सिंपल आता है कि आप इसमें ए लगा दिजिए यानि सुधीरे सुधीरे कर दिजिए या बुद्धे कर दीजिए या राकेसे कर दीए या मनोशे कर दीजिए यह सबसे सिंपल है और अगर आप ए लगाने नहीं चाहते हैं तो इसमें आता है मिह, यानि सुधीर मिह या बुद्द मिह या राकेस मिह या मनोज मिह और एक सद और भी आता है जो आखिर में चुटता है जैसा मैंने इसमें स्लाइड में दिखाए आपको इसको बोलते हैं सुधिर इस्मिंग इस्मिंग करके अगर लगा देंगे या बुद्धिस्मिंग या राकेश इस्मिंग या मनोज इस्मिंग तो इस्मिंग भी लगा देंगे इसका मतलब ये भी हो जाएगा कि राकेश में या राकेश पर सुधीर में या सुधीर पर बुद्ध में या बुद्ध पर मनोज में या मनोज पर यानि ये पूरा सेंटेस को खाली ए लगा दें आखिर में बुद्धे करने या बुद्धिस्मिंग करने या बुद्ध मी करने और अगर किसे बाचित करनी हो तो बाचीत करने के लिए जो बोला जाता है वो जैसे कहते हैं न संबोधन हे सुधीर यानि कि सुधीर से अगर बात करनी है या बुद्ध से बात करनी है या राकेश से बात करनी है या मनोज से बात करनी है तो बहुत सीधा सा तरीका है या तो उसका खाली नाम ले ले दें या सुधीर नाम मेरा है या बुद्ध ले दें या राकेश या मनोज पूरा या आ का डंड़ लगा दें जो आपना सुरू में लगा था सुधीरा या मनोज मनोजा या राकेशा और या बुद्धा तो ये सारे के सारे जो पूरी स्लाइड आप देखेंगे ध्यान से कर देखेंगे पूरी टीटेबल जो यहां दिखाईगी है तो आप ये पाएंगे कि अगर सुधीर ने काम किया है तो सुधीरो हो गया सुधीर को का मतलब सुधीरंग उस परकार यह जो पूरी टेबल है वो यहां दी हुई है अब इस टेबल का फाइदा क्या है पुराने समय में ये जो शब्द हैं ने को केलिये ने पर से द्वारा या संबुधन का की के ये नहीं होते थे पहले पहले सब्द के साथ में ये उसके कोड चलते थे जुड़ जाते थे जैसे का बुद्धो यानि बुद्धने बुद्धन यानि बुद्ध का या बुद्धेन यानि बुद्ध के द्वारा ये सारे सारे सब्द चुगी भासा वही थी बोला वही जा जाता था बाद में भासा और सरल होई और सरल होने के साथ साथ में ये सब्द अलग होते चलेगे उनसे और एक सब्द रहा और जो जो जोनने वाले थे वो अलग होते चलेगे पुरानी पाली भासा में आपको जब आप पढ़ेंगे तो कहीं भी आपको का, की, के, मेющ, बे, पर, द्वारा, चे लिए ये सब्द नहीं मिलेंगे मगर फिर भी पाली भासा पढ़ी जाती है और समझी जाती है तो इसलिए समझे पड़ी जाती है क्योंकि उस सब्द के आखिर में वो जोड़े हुए होते हैं और उसको जो पालिक अभ्यास करते हैं और देखते हैं और समझते हैं वो समझ जाते हैं कि इसका sentence का मतलब क्या है इसलिए वो देखने में थोड़े से अजीव लगते हैं अगर अगर आप लगाता लगाता अभ्यास करेंगे तो वो बड़े सरल और बड़े आसानी से आपकी समझ में आते चले जाएंगे जादा नहीं है इसको बोलते हैं विभत्ती विभत्ती का मतलब है वी माने होता है अलग करना और भत्ती माने होता है भंजन करना यानि कि उनके खंड खंड टोकोडे करना इसको विभत्ती बोलते हैं यानि विभत्ती का मतलब है बाटना या बटा हुआ होना खंड खंड करना तो विभक्ति और जो बाद में संस्कारित भासा बनी उसमें उसको विभक्ति बोलते हैं, विभक्ति यानि विभक्ति पाली में और विभक्ति बोलते हैं इसको संस्कारित भासा में, तो पाली भासा के अंदर जो इसके नाम आते हैं वो आते हैं पठमा, दुतिया, ततिया, चतुत्ती, पंचमी, छट, याने कि छट्टी, सत्तमी और आलपन, आलपन का मतलब संबोधन आखिजियत में, और जो संस्कारित भासा में, क्योंकि संस्कारित भासा पाली भासा से ही बनी है, इसलिए संस्कारित भासा में इसको बोलते हैं, पर्थम, दुतिया, तर्थिया, और संबोधन अगर आपने बच्पन में ध्यान दिया हो तो ये बड़े कमाल की है जिसमें आपने पढ़ा होगा करता ने करम को करन द्वारा संपदान के लिए अपादान से संबंद का की के अधिकरन में पर हे और अरे अगर इसको हम पाली में पढ़ेंगे ये अगर आप ध्यान देंगे तो इसमें जो पठमा है यानि कि अब हम जो व्याकरन है जो ग्रामर है पाली की वो सबसे सल रूप इसमें जो आता है विभत्ती आता है यानि इसको कैसे बाटा गया है यानि जो इसमें करने वाला होता है कारक होता जैसे बुद्ध ने तो उसमें पहले वाले को पठमा बोलते हैं यानि जो सब्जेक्ट होता है इंगलिस के नुसार उसको पठमा बोलते हैं वो पठमा हो गया और पठमा हमेसा कारक होता है कारक का मतलब है जो करने वाला होता है करता होता है फिर इसमें जो दुतिया आता है कम यानि कि object हो गया और object को को बोलते हैं जैसे पानी को, खाने को, चाए को, जाने को, रोने को, धोने को, हसने को, गाने को यानि कि ये कम हो गया ततिया आता है इसमें करण करण का मतलब है करणा करन आता है इसको ततिया विभत्ती बोलते है करन का मतलब है द्वारा जो आता है किसके द्वारा करन क्या है किसके द्वारा करते है जैसे पेड़ को आरी से काटना है आरी के द्वारा काटना है तो द्वारा जो आता है यारी बाई जो आता है वो आता है और हिंग्लिस में इसको विद भी बोलते हैं विद का मतलब है चेन के साथ में औजार के साथ में तो दौरा का मतलब यहां आता है करण यह तीसरी आती है तत्या विभत्ति आती है और चतुत्ति आती है संपदान चतुत्ति विभत्ति का मतलब है संपदान संपदान का मतलब है संपून दान यानि कि सदा के लिए देना संपून रूप से देना संपदान का मतलब होता है बाद में संस्काइब भासा में इसको संपदान बोलते है तो सदा के लिए देना का मतलब है के लिए जैसे हम बोलते हैं ना बुद्धस्य, बुद्ध के लिए, यानि दे दिया हमने, सुधीरस्य, यानि सुधीर के लिए, सुधीरा है, सुधीर के लिए दिया, सदा के लिए दिया, संपदान, यानि संपूर्ण दान, दान माने जो होता है, वो देना होता है, फिर आता है इसके से वर जो टा है से जैसे मामा से वो लेके आओ या नानी से वो लेके आओ या चाए से बाहर ये निकालो यानि से जो आएगा वो अलग करने के लिए आता है लखना उससे आ रहे हैं यानि लखना उससे अलग हो रहे हैं ऐसा से से आता है उसको अपादान बोलते है अपादान का पाली का मतलब है दान जो दिया हुआ है उससे अलग करना जो छटी आती है छटी बिभत्ती इसका मतलब होता है संबंद यानि रिलेक्शनशिप संबंद का मतलब है कि आपका किसी चीज़ से सम्मंद क्या है जैसे मेरी किताब, मेरा बेटा, मेरा कैमरा, मेरा वीडियो, मेरे सब्ध, मेरा कागज, मेरा पैन, मेरी किताब यानि कि जो सम्मंद स्थाबित करेगा वो आता है जो छटी विभत्ती होती है उसमें से जुड़ जाता है और सत्मी जो होती है यानि सात्मी विवखती जो होती है जो अलग-लग करते हैं जिसमें बाटना होता है उसको बोलते है अधिकरण अधिकरण का मतलब है अधिकार रखना या मुकदमा करना या उस पे अपना पूरा प्रभाब करना इसको अधिकरन बोलते है, अधिकरन का मतलब हो गया कि ये मेरे अधिकार में है, में और पर जब लग लग जाता है, यानि इस में, यानि इस में अधिकार हो गया, तुम में, यानि तुमारे अंदर अधिकरन हो गया, तुम पर, यानि तुमारे उपर कुछ है, तो ये अधिक करते हो तो उसको आलपन बोलते हैं ये आठ प्रकार के जितने भी सेंटेंस हैं उनमें ये आठ प्रकार की चीज़ें हमें से इस्तेमाल होंगी इसके लावा नौमी कोछी इस्तेमाल नहीं होती विबत्ती सिर्फ आठ प्रकार की हैं पूरी दुनिया में आठ प्रकार की हैं इ तुत्ती करके है इसलिए बहुत सरल है और बहुत सिंपल है इसमें कहीं कोई कन्फूजन नहीं है आप ये स्लाइट देखिए और स्लाइट देखने के बाद में आज से जोडेंगे कि इसने की जगे सिर्फ उसमें ओ जोड दीजिए जैसे सुधीर ने का मतलब सुधीरो और सुधीर का मतलब सुधीरंग और सुधीर के द्वारा इसका मतलब है सुधीरेन और सुधीर के लिए का मतलब है सुधीराय और सुधीरसे सुधिर से का मतलब है सुधिरा, सुधिर इसमा और सुधिर महा यानि कि इसमा जोड़ देंगे, महा जोड़ देंगे और आ जोड़ देंगे तो सुधिर से हो गया और सुधिर का कुछ है सुधिर का या सुधिर की तो सुधिर से जोड़ देंगे और सुधिर में या सुधिर पर कुछ होगा तो उसे सुधिरे कर देंगे सुधिर मी कर देंगे या सुधिर इस्मिंग कर देंगे इस्मिंग जोड देंगे मी जोड देंगे या ए जोड देंगे और खाली सुधिर से बात करनी होगी तो सुधीर या सुधीरा ऐसे करके आप नाम में लोगों से मिली है जैसे किसी का नाम है जैसे अमीर नाम है तो अमीरो हो गया अमीरेन, अमीरंग अमीरे, अमीरमा अमीरिस्मा, अमीरस्मिंग अमी रो अमीरस्य, अमीराय इस तो ऐसे आप उससे बात करेंगे तो आपको पाली दिधरेश समझ मा जाएगी जो स्लाइड मैंने नीचे दी है उनको कॉपी करके अपने पास रख लीजिए अगर आपको वहाँ नहीं मिलती है तो मेरे फेस्बुक पेस से आप उनको कॉपी कर लीजिए या मुझे वाटसेप पे आपको भेज दीजिए मैं आपको भेज दूँगा और पाली की सुरुआत कीजिए पाली बहुत अच्छी है आप इसकी प्रक्रिस करना सुरू कीजिए पाली आपको आती चले जाएगी पाली पांच में आज इतना ही धन्यवाद बखको पाली की canyon वर वाटसेप पाली कीजिए सक्षाँ में आपको ज सकाष है जार्रू कुझे ताना ही मैं भेज़ा कीजिए या requires यहмо Kenneth ऐते हो पास्तु हुए झाल दो जोग्य आँ हमाई नहीं हम, पर फिन रये हम कुट रहीं, पपनीप पुटेश हे टूल कि अवगग झाल सेघडेज सेंगी. अजय कोई दो झाल